हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है TRISHAKTI ACADEMY में। और आज हम डिस्कस करेंगे फ्लूइड मैकेनिक्स, या जिसका दूसरा नाम है hydraulics and hydraulic machine. Student, इस सब्जेक्ट में आज हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि पॉलिटेक्निक सेमेस्टर एग्जाम में आपको 100% देखने के लिए स्टूडेंट इस तरीके के क्वेश्चन और जो कॉन्सेप्ट मैं आपको बताऊंगा उस पर आपको क्वेश्चन मिलेंगे स्टूडेंट। तो स्टूडेंट, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आपको अच्छे मार्क्स चाहिए फ्लूइड मैकेनिक्स में, और अगर आप मैकेनिकल या सिविल किसी के भी स्टूडेंट हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है स्टूडेंट। और जिन स्टूडेंट्स के अभी फोर्थ सेमेस्टर में एग्ज़ाम है फ्लूइड मैकेनिक्स का, उनके लिए तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है ही। तो वो एक वीडियो में देखिए 90% मार्क्स तक का जो टॉपिक मैं उनको बताऊंगा, जो क्वेश्चन उनको बताऊंगा, उसको कवर करके वो अच्छे मार्क्स देखिए गेन कर सकते हैं फ्लूइड मैकेनिक्स के एग्ज़ाम में। तो चलिए स्टूडेंट, सबसे पहले आपको पता है इसका 50 मार्क का आपका क्या होता है, प्रैक्टिकल होता है, और 50 मार्क का ही आपका क्या होता है, इसका थ्योरेटिकल एग्जाम होता है पॉलिटेक्निक में। तो स्टूडेंट, जो आपका प्रैक्टिकल होगा वो तो आप देंगे, पर इसमें मैं आपको केवल थ्योरी के क्वेश्चन बताऊंगा और न्यूमेरिकल कहाँ से आते हैं ये भी मैं आपको स्टूडेंट इसमें बताऊंगा फ्लूइड मैकेनिक्स में। तो स्टूडेंट चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप देखिए कि चैप्टर कितने हैं मेनली। देखिए जो चैप्टर हैं स्टूडेंट वो लगभग आपके यहाँ पर कितने चैप्टर हैं, यहाँ पर 8 चैप्टर हैं। पहला फ्लूइड प्रॉपर्टीज़, फिर pressure and its measurement, fluid kinematics, fluid dynamics, notches and weirs, flow through orifice, flow through pipes और हाइड्रोलिक मशीन्स। तो स्टूडेंट देखिए ये 8 आपके चैप्टर हैं, इनमें से आपके एग्जाम में 50 मार्क्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे स्टूडेंट। तो यहाँ पर चलिए हम, मैं आपको हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट बताऊंगा। आ, इसमें आपका जो पैटर्न है इसमें आपके फिलअप भी रह सकते हैं 10, फिलअप प्लस एम सी क्यूज़ भी रह सकते हैं 10। फिर आपके देखिए 5 नंबर के क्वेश्चन रहेंगे 6, और फिर 10 नंबर के भी यहाँ पर क्वेश्चन रह सकते हैं और 8 नंबर के भी क्वेश्चन रहते हैं। तो इसका पैटर्न देखिए अभी कोई यू बी टी आर ने स्पष्ट नहीं किया है, पर मैं जो आपको क्वेश्चन बताऊंगा वो अकॉर्डिंग टू मार्क्स बताऊंगा कि कितने कितने मार्क्स में कोई क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है टॉपिक से। तो सबसे पहले स्टूडेंट देखिए जो पहला चैप्टर है जिसमें इंट्रोडक्शन ऑफ फ्लूइड मैकेनिक्स है, यानी कि फ्लूइड मैकेनिक्स क्या होती है इसके बारे में है कि फ्लूइड, फ्लूइड मैकेनिक्स क्या है स्टूडेंट। इस चैप्टर में, इंट्रोडक्शन चैप्टर में हम देखते हैं फ्लूइड मैकेनिक्स क्या है, आइडियल फ्लूइड रियल फ्लूइड के बीच में डिफरेंस। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लिख लेंगे स्टूडेंट, आइडियल फ्लूइड क्या है, जिस पे विस्कोसिटी नहीं होती जिस फ्लूइड की, जिसमें कोई सरफेस टेंशन नहीं होता, इनकम्प्रेसिबल होता है, यानी जिसकी डेंसिटी कांस्टेंट रहती है, उसे आप क्या कहेंगे, उसको आप क्या कहते हैं, आइडियल फ्लूइड कहते हैं। और ऐसे ही आप रियल फ्लूइड के बीच में इनका डिफरेंस आपको आना चाहिए। तो एक क्वेश्चन आपका ये हो गया, 3 मार्क में पूछा जाता है कभी-कभी। और आपके जो फ्लूइड होते हैं वो तो आपके लिक्विड एंड वेपर, ये आपको पता ही है। और स्टूडेंट फिर यहाँ पर एक ग्राफ है, इंपॉर्टेंट ग्राफ, इससे आपको क्वेश्चन आ सकते हैं स्टूडेंट। तो ये ग्राफ होता है स्टूडेंट, देखिए शियर स्ट्रेस और शियर रेट, यानी डी यू अपॉन में डी वाई के बीच में और आपके टॉ यानी शेयर स्ट्रेस के बीच में। तो स्टूडेंट यहाँ पर जो मैं आपको ग्राफ बताने वाला हूँ ये आपके यहाँ बगल में भी बना हुआ है और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लाइंस मैं आपको बताऊंगा, ज़्यादा आपको इसमें देखना नहीं है, जो मैं आपको बताऊंगा वही आपको यूज़ करना है। तो देखिए स्टूडेंट, सबसे पहला ग्राफ होता है जिसमें देखिए आपका ये शेयर स्ट्रेस जो टॉ होता है वो समान अनुपाती होता है D U upon D Y के, उसको आप न्यूटनियन फ्लूइड कहते हैं। क्या कहते हैं? न्यूटनियन फ्लूइड कहते हैं। तो ये आप इसको इस तरीके से लाइन बनाएंगे। अगर आपका ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं है तो इसका ग्राफ हो जाएगा इस तरीके से या इस तरीके से, ये आपके नॉन न्यूटनियन फ्लूइड हो गए। ये स्यूडोप्लास्टिक और डायलेटेंट स्टूडेंट अभी आप इसको छोड़ देंगे क्योंकि पॉलिटेक्निक लेवल में आपसे इतना नहीं पूछा जाएगा, केवल आपसे नॉन न्यूटनियन पूछा जाएगा, जिसका ग्राफ या आप इस तरीके से बनाएंगे या इस तरीके से बना देंगे। फिर आपका स्टूडेंट एक फ्लूइड आता है यहाँ पर आपका, यहाँ पर देखिए ये जो आपकी वाई एक्सिस है या आपकी जो वाई एक्सिस है इसको आप क्या बोल सकते हैं? आइडियल सॉलिड। क्या बोल सकते हैं? Ideal solid. और जो आपकी एक्स एक्सिस है ये क्या है? आपकी आइडियल फ्लूइड। क्या है स्टूडेंट? आइडियल फ्लूइड, क्योंकि यहाँ पर कोई भी विस्कोसिटी नहीं है, कोई भी शेयर स्ट्रेस आपको लगाना नहीं पड़ रहा है, सीधा फ्लो हो रहा है, ये ध्यान रखिएगा। और एक और यहाँ पर मैं यहाँ पर एक और ग्राफ आपको बताना चाहूँगा, एक है यहाँ पर आइडियल प्लास्टिक फ्लूइड, ये भी बिल्कुल स्ट्रेट लाइन होती है, इसमें भी आपका टॉ जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है D U upon D Y के, यानी शेयर स्ट्रेस जो होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है शेयर रेट के, परंतु कहाँ से? ओरिजिन से नहीं, एक यील्ड स्ट्रेस आने के बाद, यानी यहाँ पर एक यील्ड स्ट्रेस होगा, इसके आने के बाद जो होगा आपका क्या होगा, टॉ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा D U upon D Y के, ये ध्यान रखिएगा। तो ये आइडियल प्लास्टिक फ्लूइड हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको आप बिंगम प्लास्टिक या आइडियल प्लास्टिक फ्लूइड भी कहते हैं। फिर आप देखिए यहाँ पर एक और यहाँ पर फ्लूइड होता है इस तरीके से, इसमें क्या होता है, इस, इस फ्लूइड को आप बोलते हैं थिक्सोट्रॉपिक फ्लूइड। क्या बोलते हैं? थिक्सोट्रॉपिक फ्लूइड। क्या बोलते हैं स्टूडेंट? थिक्सोट्रॉपिक फ्लूइड। इसमें क्या होता है कि आपका जो शेयर स्ट्रेस होता है वो तो एक यील्ड स्ट्रेस पर आके आप यहाँ पर देंगे, पर यहाँ पर क्या होगा, टॉ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं होगा D U upon D Y के, यानी आइडियल प्लास्टिक के बिल्कुल विपरीत होगा। आइडियल प्लास्टिक में क्या होगा कि फ्लूइड जिसमें क्या होगा, शेयर स्ट्रेस एक यील्ड स्ट्रेस से ज़्यादा होगा और शेयर स्ट्रेस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा शेयर रेट के आइडियल प्लास्टिक फ्लूइड में, पर यहाँ पर जो आपका थिक्सोट्रॉपिक फ्लूइड है वहाँ पर ऐसा नहीं होगा, ये ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, इसको मैंने आपको अच्छे से बता भी रखा है। तो आप हमारी फ्लूइड मैकेनिक्स की जो पहला चैप्टर है इंट्रोडक्शन टू फ्लूइड मैकेनिक्स, उसमें आप जाकर ये वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने आपको डिटेल में बताया है, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर विजिट करेंगे, वहाँ पर आप देख सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट। फिर देखिए पहले चैप्टर में और भी चीज़ें आती हैं, डेंसिटी की डेफिनेशन क्या हो गई, स्पेसिफिक वेट की यूनिट क्या हो गई, स्पेसिफिक वेट और डेंसिटी में क्या रिलेशन होता है, डब्ल्यू is equal to होता है रो इंटू जी, ये रिलेशन होता है स्टूडेंट। देखिए ये रिलेशन कई बार फिल इन the blanks में पूछा जाता है, W is equal to rho g. तो ये सारी फ्लूइड की properties, specific volume, viscosity, सरफेस टेंशन, इनकी मैंने देखिए छोटी छोटी पाँच पाँच मिनट की वीडियोस बना रखी हैं, आप जाकर इन्हें देख सकते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपके फिल इन द ब्लैंक्स में या आपके कोई वन वर्ड टाइप में आपको इनके बारे में लिखने के लिए आ गया, मानिए कोई आपको वन वर्ड क्वेश्चन टाइप का आ गया तो उसमें आपको ये लिखना पड़ सकता है। आप देखिए पहला चैप्टर इतना ही है। फिर आप देखिए जो दूसरा चैप्टर है उसमें आपके आता है प्रेशर। तो प्रेशर स्टूडेंट आपको पता है प्रेशर क्या होता है। देखिए एक्सटर्नल फोर्स, ये आपका फ्लूइड यहाँ पर है कंटेनर में, तो देखिए external force per unit area, यानी ये एरिया है आपका, इस एरिया पर जो आपका फोर्स लग रहा है per unit area, external force per unit area is known as pressure. उसे आप क्या कहेंगे, प्रेशर कहेंगे, जिसकी यूनिट होती है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। देखिए ये प्रेशर हो गया। अब इसमें आपके देखिए डिफरेंट टाइप ऑफ प्रेशर हैं। अगर स्टूडेंट देखिए जो आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, अगर आप इसको रेफरेंस मानते हैं और इसके अबव जो आपके प्रेशर मेज़र किए जाएंगे उन्हें आप कहेंगे गेज प्रेशर। क्या कहेंगे, गेज प्रेशर। जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बिलो प्रेशर होगा उसे आप कहेंगे नेगेटिव गेज प्रेशर या वैक्यूम प्रेशर। अगर स्टूडेंट आप एब्सोल्यूट जीरो, जहाँ पर बिल्कुल वैक्यूम है, जहाँ पर प्रेशर बिल्कुल जीरो है, अगर आप यहाँ से मेज़र करते हैं, यहाँ पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर, यहाँ पर सभी प्रेशर जो है जीरो है, तो अगर आप यहाँ से किसी चीज़ को मेज़र करते हैं तो उसे आप एब्सोल्यूट प्रेशर कहते हैं। क्या कहते हैं, एब्सोल्यूट प्रेशर। और ध्यान दीजिएगा कि जो पी एब्सोल्यूट होता है वो आपका P atmospheric plus P gauge होता है। और अगर स्टूडेंट आपका यहाँ पर वैक्यूम होगा तो यहाँ पर आप इसको नेगेटिव पी वैक्यूम कर देंगे, P A T M minus P vacuum. ये पी एब्सोल्यूट के दो फार्मूले होते हैं, इनसे आपके क्वेश्चन भी बनते हैं कि आपको एटमॉस्फेरिक प्रेशर दे देगा, एब्सोल्यूट प्रेशर दे देगा, गेज प्रेशर आपको फाइंड आउट करना होगा। तो ये सारी चीज़ें भी मैंने आपको वीडियो में बता रखी हैं, जिसमें मैंने प्रेशर एंड इट्स मेजरमेंट में आपको ये पूरे अच्छे से डेफिनेशन वाइज विद क्वेश्चन आपको ये सॉल्व करा है, तो आप ये वीडियो भी जाकर देख सकते हैं स्टूडेंट। और इसमें एक आता है स्टूडेंट पास्कल लॉ, ये आपको आना चाहिए पास्कल लॉ, और एक होता है हाइड्रोस्टैटिक लॉ। दो लॉ हैं, ये भी आपको पता होनी चाहिए, हाइड्रोस्टैटिक लॉ। पास्कल लॉ क्या होता है, देखिए पास्कल लॉ क्या होता है। पास्कल लॉ में क्या होता है, अगर आपका कोई स्टेशनरी फ्लूइड है तो वो हर डायरेक्शन में इक्वल इंटेंसिटी के साथ प्रेशर को एग्जर्ट करेगा। यानी आपने कोई यहाँ पर इस तरीके से फ्लूइड आपने रखा हुआ है तो ये हर डायरेक्शन में क्या करेगा, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा, इक्वली इंटेंसिटी से क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूट होगा। इसे आप क्या कहते हैं, पास्कल लॉ। जैसे आपने देखा होगा हाइड्रोलिक ब्रेक में, हाइड्रोलिक इसके एप्लीकेशन कई बार पूछे जाते हैं एग्जाम में, फिल इन द ब्लैंक्स में कि एप्लीकेशन बताइए, तो आपके हाइड्रोलिक ब्रेक हो गए, हाइड्रोलिक पंप हो गया, ये सारे आपके पास्कल लॉ पर डिपेंड करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। हाइड्रोलिक आपका जैक हो गया, तो ये आप ध्यान रखिएगा। हाइड्रोस्टैटिक लॉ क्या होता है, हाइड्रोस्टैटिक लॉ होता है कि जब भी आप देखिए वाटर में, ये देखिए मैं यहाँ पर एक कंटेनर बनाता हूँ और इसमें मानिए ये वाटर फिल है, यहाँ पर एक लेवल ये है और एक लेवल आपका ये है। अब आप बताइए स्टूडेंट कि अगर आपका कोई प्रेशर यहाँ पर है और कोई प्रेशर यहाँ पर है, अगर आप इस डेप्थ पर पी ए और पी बी पर आप प्रेशर देखते हैं तो हमेशा देखते हैं कि जो पी बी है वो ज़्यादा है किससे, पी ए की तुलना में। तो यानी डेप्थ के साथ, यानी गहराई के साथ आपका प्रेशर बढ़ता है और हाइट के साथ आपका प्रेशर घटता है, ये ध्यान रखिएगा। तो हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर भी ये कहता है कि डेप्थ के साथ, with depth pressure is increases. तो यहाँ पर पी की जो वैल्यू होती है होती है रो जी एच। क्या होती है स्टूडेंट? रो जी एच होगी, ये ध्यान रखिएगा। पी क्या होगा? रो जी एच होगा, ये ध्यान रखना है स्टूडेंट आपने। रो जी एच, रो है होती है फ्लूइड की डेंसिटी, जी होता है ग्रेविटी और एच होती है आपकी हाइट, कितने हाइट तक आपका फ्लूइड है, एच हाइट तक। तो ये इंपॉर्टेंट यहाँ चैप्टर से पूछा जाता है। फिर यहाँ पर स्टूडेंट आपको प्रेशर मेजरमेंट करने के लिए आप मैनोमीटर का यूज़ करते हैं, मैनोमीटर का यूज़ करते हैं स्टूडेंट। ये आपका होगा यूट्यूब मैनोमीटर और ये होगा आपका डिफरेंशियल यूट्यूब मैनोमीटर। अगर आपको किसी पाइप में एक किसी पॉइंट पर अगर आपको प्रेशर मेजर करना है तो आप इसमें एक यूट्यूब एक इस तरीके की नली लगा देंगे और इसमें आप क्या भर देंगे, एक जो आपको ब्लू में दिख रहा है इस तरीके का एक फ्लूइड आप इसमें भर देंगे। फिर क्या होगा, प्रेशर के कारण ये फ्लूइड आपका बढ़ जाएगा और यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, आप इजीली प्रेशर को पी ए को आप आसानी से मेज़र कर पाएंगे। स्टूडेंट इसको मैंने डिटेल में बताया है, अगर मैं यहाँ पर इसको बताने लगूंगा तो बहुत टाइम यहाँ पर जाएगा। इसके न्यूमेरिकल्स भी यूट्यूब मैनोमीटर इस ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कीजिए क्योंकि न्यूमेरिकल यहाँ से आएगा, यहाँ से आपका न्यूमेरिकल आएगा स्टूडेंट। और डिफरेंशियल यूट्यूब मैनोमीटर क्या होता है, जब आपको दो पाइप के बीच का आपको क्या करना पड़ता है, दो पाइप के या दो पॉइंट के बीच का प्रेशर आपको मेज़र करना होता है तो इनके बीच में आप डिफरेंशियल यूट्यूब मैनोमीटर लगाते हैं जो कि दोनों पाइप के प्रेशर का डिफरेंस आपको बताता है। तो इसके न्यूमेरिकल आप स्टूडेंट ज़रूर देख लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। प्रेशर एंड इट्स मेजरमेंट हमारी जो प्लेलिस्ट है उसमें जाकर आप क्या कर सकते हैं, ये देख सकते हैं स्टूडेंट, आप इसको अच्छे से कॉन्सेप्ट देख सकते हैं। चलिए फिर आते हैं स्टूडेंट, देखिए जो आपका तीसरा चैप्टर है कंटिन्यूटी, जो आपका फ्लूइड काइनेमेटिक्स है। तो काइनेमेटिक्स क्या हुआ, देखिए काइनेमेटिक्स में आप क्या करते हैं, फ्लूइड के बिहेवियर की स्टडी करते हैं मोशन में। यानी अभी तक आपने देखा कि फ्लूइड आपका कैसा था, स्थिर था, स्टैटिक फ्लूइड था, पर अब आपका फ्लूइड क्या होगा, आपका फ्लूइड क्या होगा, अब फ्लूइड आपका फ्लो हो रहा है, फ्लूइड क्या हो रहा है आपका फ्लो हो रहा है, इस तरीके से फ्लूइड क्या हो रहा है, फ्लो हो रहा है। देखिए फ्लूइड क्या हो रहा है, फ्लो हो रहा है। तो ये वन सेक्शन है, ये टू सेक्शन है, यहाँ पर आपके दो सेक्शन है, फर्स्ट एंड सेकंड। तो यहाँ पर आप देखिए दो सेक्शन होंगे और इसमें आप क्या करेंगे, फोर्स को कंसिडर नहीं करेंगे, यानी प्रेशर फोर्स को कंसिडर आप नहीं करेंगे, केवल आप एक्सेलरेशन, वेलोसिटी, इन चीज़ों की आप स्टडी करेंगे फ्लूइड काइनेमेटिक में, पर आप फोर्स को कंसिडर नहीं करेंगे जो कि मोशन के लिए उत्तरदायी है।
अब समझ गए हैं इसको। अब देखिए कंटिन्यूटी इक्वेशन क्या होती है। कंटिन्यूटी इक्वेशन आपके मास कंजर्वेशन पर आधारित होती है कि आप देखिए जितना सेक्शन ए पर आपका फ्लूइड आया उतना ही फ्लूइड आपका सेक्शन टू से आउट होगा। यह आपका कंटिन्यूटी इक्वेशन कहती है। अगर देखिए यहाँ पर रो वन है, मानिए यहाँ पर जो डेंसिटी है रो वन है, ए क्या है आपका, ए क्या है, ए आपका एरिया है, वी क्या है आपकी, क्या है यहाँ पर वेलोसिटी है, ए क्या है V two velocity, rho two A two V two, यहाँ पर ये टू पॉइंट है, यहाँ पर इन्होंने वन लिया है ये, तो इसके अनुसार आप ले लेंगे और यहाँ पर आ जाएगा rho one A one V one. अब स्टूडेंट देखिए, अब आप यहाँ पर स्टूडेंट देखिए, अगर आपकी देखिए डेंसिटी अलग अलग है फ्लूइड की, डेंसिटी चेंज होती है, अगर फ्लूइड आपका कंप्रेसिबल है तो यहाँ पे रो टू और रो वन लेंगे, पर अगर ये दोनों, अगर ये कंप्रेसिबल है, अगर ये कंप्रेसिबल है, कंप्रेसिबल का अर्थ है कि अगर आपकी डेंसिटी सेम है तो ये आ जाएगा A one V one is equal to A two V two. A one V one क्या होता है, डिस्चार्ज होता है, क्या होता है, डिस्चार्ज। इसको आप हटा देंगे इस बारी में, इसको आप हटा देंगे क्योंकि अगर आपका कैसा होगा, अगर फ्लो कंप्रेस इनकम्प्रेसिबल होगा, इनकम्प्रेसिबल यानी डेंसिटी कांस्टेंट रहेगी विद रिस्पेक्ट टू टाइम। अब देखिए ये हटा देंगे तो ये हो जाएगा A one V one is equal to A two V two. इसी ए वन we one को आप बोलते हैं डिस्चार्ज, यानी आप देखिए डिस्चार्ज यानी कितना वाटर, कितना वॉल्यूम ऑफ वाटर फ्लो हुआ पर सेकंड, उसे आप डिस्चार्ज बोलेंगे। ये इंपॉर्टेंट है तो इसको क्वेश्चन को भी आप करके जाएंगे। इसका भी स्टूडेंट एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, वो मैंने आपको करा रखा है। इस तरीके से इसमें क्वेश्चन आएगा कि एक यहाँ से आपका कोई, यहाँ पर आपका कोई रो वन वेलोसिटी, यहाँ पर रो वन है, ए वन है, we one है, यहाँ से दो पार्ट में बढ़ गया वाटर। अब आपको यहाँ पर कुछ वेलोसिटी पूछ लेगा, तो इस तरह के क्वेश्चन भी मैंने आपको करा रखे हैं। आप हमारी फ्लूइड काइनेमेटिक्स की प्लेलिस्ट में जाकर फ्लो आप पाइप में जाकर ये वीडियो देख सकते हैं। आप इन वीडियोस को देखेंगे स्टूडेंट, ये सारे वीडियोस आप देखेंगे और तब आपके कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होंगे। अब आती है सबसे इंपॉर्टेंट है जो कि आपकी एनर्जी कंजर्वेशन पर इक्वेशन है, वो आपकी बर्नौलीज इक्वेशन है, जो कहती है कि देखिए कि कोई आपका फ्लूइड है जो कि कैसा होगा, नॉन विस्कस यानी विस्कोसिटी जीरो होगी, नॉन विस्कस, इररोटेशनल यानी यह अपने एक्सिस पर नहीं घूमेगा, मॉलिक्यूल अपने एक्सिस पर नहीं घूमेगा, तो उसे आप क्या कहते हैं, इररोटेशनल। या आपने अजम्पशन लिए हैं इररोटेशनल, इनकम्प्रेसिबल यानी डेंसिटी समय के साथ क्या रहेगी, सेम रहेगी, और क्या है, स्टीडी फ्लो। स्टीडी, स्टीडी का मतलब है कि जो प्रेशर, वेलोसिटी और यहाँ पर कैसा है, स्टीडी आपका एक तरीके का कैसा होगा, फ्लो होगा। स्टीडी आपका क्या होगा यहाँ पर स्टूडेंट, फ्लो होगा। तो ये आप अजम्पशन लेकर चलते हैं, ये क्या होते हैं आपके अजम्पशंस, आप क्या लेकर चलते हैं, अजम्पशन, किस तरीके से आपका फ्लूइड क्या हो रहा है यहाँ पर फ्लो हो रहा है, क्या हो रहा है आपका फ्लूइड यहाँ पर फ्लो हो रहा है। तो इस तरीके से अजम्पशन आप यहाँ पर लेकर चलते हैं। और अब इसकी इक्वेशन देखिए कि एक आपने यहाँ पर सेक्शन लिया वन वन, एक सेक्शन लिया टू टू, जहाँ पर स्टूडेंट आपकी तीन एनर्जी देखिए वो यहाँ पर सेम रहेंगी। एक तो प्रेशर एनर्जी, प्लस यहाँ पर kinetic energy plus datum energy या जिसे आप पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं, वो क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। वो क्या रहेगा, उनका जो सम है वो समय के साथ क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। तो इसको आप इस तरीके से लिख सकते हैं स्टूडेंट। प्रेशर एनर्जी को क्या लिख सकते हैं आप, देखिए इसको आप लिख सकते हैं, देखिए pressure energy plus kinetic energy plus आपका डेटम एनर्जी, तो हो जाएगा पी बाई डब्ल्यू यानी आपका प्रेशर हेड हो गया प्लस जेड यानी डेटम हेड, और ये हो गया V square upon two G is equal to constant. तो इसको आप कह सकते हैं पी वन अपॉन में डब्ल्यू प्लस जेड वन, देखिए यहाँ से हाइट एच वन है तो आप एच वन ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, H one plus V one square upon two G is equal to P two upon में W plus H two plus V two square upon में टू जी, ये ध्यान रखिएगा। तो ये आपकी बर्नौलीज इक्वेशन हो गई, ये इंपॉर्टेंट इक्वेशन है। इसके एप्लीकेशन आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। एप्लीकेशन क्या होता है, वेंचुरीमीटर क्या होता है, देखिए एप्लीकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। वेंचुरीमीटर, इन सब के बारे में स्टूडेंट मैंने आपको डेरिवेशन के साथ विद न्यूमेरिकल आपको करा रखे हैं, आप देख सकते हैं। वेंचुरीमीटर, ऑरिफिस मीटर, तीसरा है पिटॉट ट्यूब, और बाकी भी इसकी एप्लीकेशन है। बाकी जैसे प्रैक्टिकल लाइफ में इसकी एप्लीकेशन है, जैसे आप क्या परफ्यूम होता है तो वहाँ पर भी यहाँ पर आप देखते हैं बर्नौलीज इक्वेशन का यूज़ हुआ है। जब देखिए एरोप्लेन के जो देखिए एयर फॉयल होती है, जो एरोप्लेन की देखिए एयर फॉयल होती है, यहाँ पर भी बर्नौलीज प्रिंसिपल यूज़ होता है। छत जब आप देखिए आंधी आती है तो आपकी जो छत है वो क्यों उड़ जाती है, यहाँ पर भी आपके बर्नौलीज इक्वेशन की एप्लीकेशन है। तो सारी एप्लीकेशन मैंने आपको डिटेल में समझा रखी है, तो आप जाकर वीडियो देख सकते हैं स्टूडेंट। फ्लूइड डायनामिक्स में आप देख सकते हैं सारी प्लेलिस्ट हम देखिए अपने टेलीग्राम चैनल पर आपको शेयर कर देंगे, वहाँ से आप सारी वीडियोस देख सकते हैं। अब देखिए ये देखिए वेंचुरीमीटर हो गया आपका, पीटॉट ट्यूब हो गया, इस तरीके से। ये वेंचुरीमीटर किस लिए यूज़ होता है, ये आपके डिस्चार्ज को मेज़र करने के लिए होता है कि कितना वाटर पर सेकंड यहाँ से फ्लो हो रहा है। देखिए इसके तीन पार्ट होते हैं, कन्वर्जिंग पार्ट, थ्रोट और डाइवर्जिंग पार्ट। यहाँ पर आपका देखिए एक डिफरेंशियल मैनोमीटर लगा है, तो यहाँ पर आपका देखिए आप क्या मेज़र करते हैं, क्यू। तो ये होता है कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज इनटू, देखिए कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज इनटू यहाँ पर क्या होगा, इसका फार्मूला आप लगाएंगे, किसका फार्मूला है ये आपका कोफिशिएंट, ये आपका डिस्चार्ज का फार्मूला है। किसका फार्मूला है स्टूडेंट, डिस्चार्ज का फार्मूला है। C D into A one into A two into under root two G H upon में under root A one square minus A two square. ये फार्मूला कैसे डिराइव किया, कैसे आया, ये सभी आप वीडियो में जाकर देख सकते हैं। इसके न्यूमेरिकल तक मैंने आपको कराए हैं, वो भी आप जाकर देख सकते हैं स्टूडेंट।
वो भी स्टूडेंट आप जाकर क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। चलिए अब इसके बाद हम देखिए पिटॉट ट्यूब के बारे में डिस्कस करते हैं। पिटॉट ट्यूब क्या होता है? पिटॉट ट्यूब क्या करता है स्टूडेंट, वेलोसिटी को मेज़र करता है। जो आपका फार्मूला होता है सी डी सी वी, यहाँ पर कॉफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी एक्चुअल, यहाँ पर मैं एक्चुअल, एक्चुअल बता रहा हूँ आपको, C V into under root two G H, यानी जितने हाइट यहाँ पर आपकी जो स्टैटिक हेड है, जो आपका स्टैटिक या इसको आप स्टैग्नेशन हेड कहेंगे, क्या कहेंगे, स्टैग्नेशन हेड, ये है होता है इसका फार्मूला। ये कैसे आया, कैसे इसको डिटेल में आपको पढ़ना है, या आप जाकर वीडियो में देखेंगे स्टूडेंट सारी, क्योंकि इस वीडियो में केवल क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, न्यूमेरिकल भी यहाँ से बनते हैं स्टूडेंट। फिर आता है देखिए notch and weir, notch and weir. तो स्टूडेंट देखिए नोच क्या होता है, आपकी एक मेटेलिक प्लेट होती है जिसके बीच में इस तरीके का आपका रेक्टेंगुलर ट्रायंगुलर सेक्शन होता है जिससे आपका वाटर क्या होता है, फ्लो करता है। नोच का काम भी होता है डिस्चार्ज को मेज़र करने के लिए, डिस्चार्ज को मेज़र करने के लिए। इसको आप कहाँ यूज़ करते हैं, नोच वियर का यूज़ कहाँ करते हैं आप? आप नोच और वियर का यूज़ करते हैं ओपन फ्लो में, यानी आपके नदियों में आप देखते हैं वहाँ पर किस तरीके आप डिस्चार्ज मेज़र करते हैं, तो आप वहाँ पर वियर की मदद से करते हैं। तो ये नोच एंड वियर, इसके बीच में डिफरेंस भी एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए तो क्या है नोच, क्या है, it is an opening provided on one side of the tank और reservoir with free surface of liquid present on the top edge of the opening. यानी इस तरीके से मैं आपको फ्रंट व्यू बनाकर समझाता हूँ। ये आपका कोई नोच है, रेक्टेंगुलर नोच, और यहाँ पर भी आपका वाटर फ्लो हो रहा है। तो यही आपका नोच है कि एक ऐसी प्लेट, एक ऐसी ओपनिंग प्रोवाइड कराते हैं टैंक के एंड में या रिजर्वायर में, जिसमें आपका जो लिक्विड होता है वो कैसा होता है, इस टॉप एज के, ये टॉप एज है इसके नीचे होगा, ये ध्यान रखिएगा। और जो आपका वियर होता है वो क्या होता है, weir it is a structure which obstruct the flow in an open channel, यानी ओपन चैनल में आप ये देखिए ओपन चैनल है, ये सेकंड फिगर आप देखिए कि यहाँ पर आपका ये डैम टाइप का है, आप मानिए यहाँ पर एच हाइट ऊपर है और ये आपका वियर है, इसके ऊपर से आपका वाटर क्या हो रहा है, फ्लो हो रहा है। ध्यान रखिएगा ओपन फ्लो में वियर का यूज़ करेंगे। नोच को आप मेटलिक प्लेट की बनाते हैं, बल्कि जो वियर होता है, क्योंकि देखिए जो डैम में आप क्या मेटल का बनाएंगे, नहीं, नोच आप इस्तेमाल करते हैं छोटे डिस्चार्ज को मेज़र करने के लिए, बल्कि वियर आप इस्तेमाल करते हैं कैसे भी बड़े बड़े, देखिए डैम में आपको मेज़र करना है आपको वाटर का फ्लो, तो वहाँ पर आप क्या करते हैं, इसको कंक्रीट और कंक्रीट का बनाते हैं। नोच जो होते हैं साइज़ में स्मॉलर होते हैं, ये साइज़ में बहुत लार्जर होते हैं। It is use to measure discharge in small channel, बल्कि वियर में आप रिवर का डिस्चार्ज <clears throat> measure करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। अब फिर इसके बाद एक और नया चैप्टर आता है स्टूडेंट, और मैं आपको बता दूं नोच एंड वियर में आप इनके टाइप ज़रूर पढ़ लीजिएगा। रेक्टेंगुलर नोच, ट्रायंगुलर नोच, सब आपको करा रखा है, आप जाकर देख सकते हैं नोच एंड वियर वाली हमारी प्लेलिस्ट में। ट्रायंगुलर नोच, स्टेप्ड नोच, ये सब आप देख सकते हैं। यहाँ से क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन भी करा रखे हैं, हर वीडियो में आपको क्वेश्चन मिलेंगे, तो ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए फ्लो थ्रू ऑरिफिस, यानी ऑरिफिस से आपका ऑरिफिस भी क्या होता है, एक स्मॉल ओपनिंग यहाँ पर होती है। क्या होता है ऑरिफिस, एक स्मॉल ओपनिंग प्रोवाइड की जाती है एक टैंक के, आप देख रहे हैं टैंक में, जिसके ऊपर तक आपका वाटर क्या होता है वो फ्लो होता है, आपके ऊपर तक यहाँ पर वाटर रहता है। तो स्टूडेंट ये फ्लो थ्रू ऑरिफिस के भी स्टूडेंट मैंने आपको बहुत सारे क्वेश्चन जो है आपको कराए हुए हैं, तो ये भी आप जाकर क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं, ये भी आप देख सकते हैं स्टूडेंट। इसका काम भी क्या होता है, डिस्चार्ज को मेज़र करने के लिए ही होता है। इसमें आप क्या पढ़ेंगे, देखिए types of orifice, types of orifice, उसमें आप पढ़ते हैं देखिए large orifice, small orifice, circular orifice, rectangular orifice, triangular orifice, square orifice, ये सारी चीज़ें स्टूडेंट आपको टाइप्स ऑफ ऑरिफिस इसमें पढ़ने हैं। और यहाँ पर स्टूडेंट इस चैप्टर में एक और चीज़ आती है कि कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज क्या होता है। कोफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज क्या होता है, यानी आपका, मैं आप उसको ये बोलूँगा कि actual discharge Q actual upon में क्यू थियोरेटिकल। ये ऐसे ही आपका कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन आता है। क्या आता है स्टूडेंट आपका कोफिशिएंट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन, या इसको आप बोलते हैं कि area of, area at the vena contracta, जहाँ पर यानी यहाँ पर जो होगा सबसे कम एरिया होगा वीना कॉन्ट्रैक्टा पर, area at vena contracta upon में एरिया एट ऑरिफिस। और एक आता है इसमें कोफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी, ये वी है कोफिशिएंट ऑफ वेलोसिटी। इस पर भी मैंने वीडियो बना रखी है। इसको आप कहते हैं कि हाइड्रोलिक कोफिशिएंट, आप इनको कह सकते हैं हाइड्रोलिक कोफिशिएंट होते हैं। ये भी पेपर में आपके फिल इन द ब्लैंक्स में या एमसीक्यूज़ में ट्रू फॉल्स में आपसे पूछा जाएगा हंड्रेड परसेंट। सी वी क्या होता है आपका, जैसे आपका ऊपर क्या आएगा एक्चुअल वेलोसिटी अपॉन में थियोरेटिकल वेलोसिटी, ये ध्यान रखिएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में। और स्टूडेंट इसमें आपका जो डिस्चार्ज है कि आप कैसे रेक्टेंगुलर से आप कैसे डिस्चार्ज को मेज़र करते हैं, तो ये सारे स्टूडेंट आप फार्मूलाज को देखेंगे, सब मैं आपको स्टूडेंट करा चुका हूँ, सारी चीज़ें मैं आपको करा चुका हूँ। इसी तरीके से नोचेस और वियर में भी फार्मूला है डिस्चार्ज की, वो भी आप देखेंगे स्टूडेंट। केवल क्वेश्चन इसमें मैं आपको बता रहा हूँ। फिर देखिए स्टूडेंट जो एक इंपॉर्टेंट आपका यहाँ पर है वो है फ्लो थ्रू पाइप। क्या है स्टूडेंट, जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है वो है फ्लो थ्रू पाइप। तो स्टूडेंट इस चैप्टर में भी आपको देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है hydraulic gradient line, total energy line, इन दोनों को आपको पढ़ना है। इस, इसके बारे में स्टूडेंट पेपर में ज़रूर आता है। लॉसेज इन पाइप, जो लॉस होते हैं पाइप में ड्यू टू बैंड, बैंड आने के कारण, ड्यू टू कॉन्ट्रैक्शन, ड्यू टू आपके कोई बीच में मानिए कि कोई आपके कोई ऑब्स्टेकल आ गया, ऑब्स्टेकल के कारण सडन एक्सपेंशन, सडन कॉन्ट्रैक्शन, ये इसमें लॉस आपको पढ़ने होंगे स्टूडेंट, ये लॉस आपको यहाँ पर पढ़ने होंगे, ये ध्यान रखिएगा। तो ये लॉस आप यहाँ पर पढ़ेंगे और जितने भी आप एक बार प्लेलिस्ट में जाकर देखिएगा तो उसमें आपको लॉसेज आपको मिल जाएंगे कि जो इसमें लॉसेज के बारे में स्टूडेंट मैंने आपको बताया है फ्लो थ्रू पाइप में। और इसमें आपका इंपॉर्टेंट है एक रेनॉल्ड नंबर, रेनॉल्ड नंबर जिसका फार्मूला होता है rho V D by mu, rho V D by mu, जहाँ पर रो डेंसिटी है, we kinematic viscosity है, डी डायमीटर है पाइप का, और म्यू क्या है, म्यू आपका है आपकी विस्कोसिटी, ये ध्यान रखिएगा। तो अगर आपका यहाँ पर देखिए, अगर आपका जो रेनॉल्ड नंबर है अगर वो 2000 से नीचे है तो आपका फ्लो लैमिनार फ्लो होता है। अगर रेनॉल्ड नंबर देखिए 4000 तक होता है, 2000 से 4000 के बीच होता है तो आपका, आपका ट्रांजिएंट फ्लो होता है। और 4000 से ज़्यादा अगर आपका रेनॉल्ड नंबर होता है तो आपका वो कैसा होता है, तो आपका क्या होता है स्टूडेंट, टर्बुलेंट फ्लो होता है। कैसे होता है, टर्बुलेंट फ्लो होता है, ये ध्यान रखिएगा, टर्बुलेंट फ्लो होता है। तो ये सब स्टूडेंट आपको यहाँ पर देखना है। हेड लॉस इसमें आपको पढ़ने हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। हेड लॉस मैंने आपको बता दिया, ऑब्स्टेकल के कारण, आपके एक्सपेंशन के कारण, कंट्रैक्शन के कारण, ये सारा स्टूडेंट मैं आपको बता चुका हूँ, ये आपको देखना है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो जो नेक्स्ट आगे है वो आपकी टरबाइंस हैं और आपके क्या हैं, पंप हैं। तो स्टूडेंट आपको यहाँ पर देखिए दो तरीके की मेनली देखिए जो टरबाइन आपको पढ़नी है, दो या तीन तरीके की। एक है आपकी इम्पल्स टरबाइन और एक है आपकी यहाँ पर फ्रांसिस टरबाइन। तो देखिए इम्पल्स टरबाइन आपकी देखिए दोनों में देखिए बहुत डिफरेंस है। इम्पल्स टरबाइन और आपके जो इम्पल्स टरबाइन है जिसको आप पेल्टन व्हील टरबाइन, इसको आप पेल्ट, इसका एग्जांपल है पेल्टन व्हील टरबाइन। आप देख सकते हैं स्टूडेंट यहाँ पर कि आपका रनर है, रनर, रनर के ऊपर क्या लगे हुए हैं, ब्लेड, और ब्लेड को कौन स्ट्राइक कर रहा है, नोजल से जो वाटर आ रहा है वो स्ट्राइक कर रहा है। और यहाँ से आपकी जो, जो एनर्जी है, जो आपकी देखिए यहाँ पर जो आपकी काइनेटिक एनर्जी है, जो आपकी देखिए आप क्या कर रहे हैं, काइनेटिक एनर्जी ऑफ फ्लूइड को आप मैकेनिकल एनर्जी में क्या कर रहे हैं, कन्वर्ट कर रहे हैं, शाफ्ट को रोटेट करके, शाफ्ट को रोटेट कर रहे हैं आप, ये ध्यान रखिएगा। शाफ्ट को क्या कर रहे हैं आप, रोटेट कर रहे हैं, तो ये ध्यान रखिएगा। ये आप समझ गए हैं कि सबसे पहले फ्लो आया, वो काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हुआ, वो काइनेटिक एनर्जी फिर आपके किस में कन्वर्ट हुई, मैकेनिकल एनर्जी, शाफ्ट आपकी इसमें लगी हुई है, घूम रही है। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसकी कंस्ट्रक्शन आपको पढ़नी है। ये मैंने आपको पाँच पाँच छः छः मिनट की वीडियो में दोनों टरबाइन बता रखी हैं, एक में एक में पेल्टन व्हील टरबाइन भी बताई है, एक में फ्रांसिस टरबाइन भी बताई है। जो फ्रांसिस टरबाइन होती है वो आपके रिएक्शन टरबाइन होती है। कैसी टरबाइन होती है, रिएक्शन टरबाइन। इसमें क्या होता है स्टूडेंट, यहाँ पर प्रेशर और वेलोसिटी दोनों को यूटिलाइजेशन करते हैं। देखिए यहाँ पर प्रेशर और वेलोसिटी ऑफ वाटर दोनों का यूटिलाइजेशन करते हैं।
इसमें आपकी फ्रांसिस टरबाइन, कापलन टरबाइन दोनों आती हैं। इनको मैंने डिटेल में आपको बता रखा है, आप इनको जाकर देखिए। हंड्रेड परसेंट एक टरबाइन आपसे पूछी जाएगी। जब देखिए यहाँ पर हम यहाँ पर पॉलिटेक्निक में थे, इम्पल्स टरबाइन वहाँ पर आई थी। इस बार आपकी देखिए कोई सी भी टरबाइन आ सकती है। फ्रांसिस टरबाइन भी इंपॉर्टेंट टरबाइन है, ये ध्यान रखिएगा। इसकी कंस्ट्रक्शन आपको पढ़ाना है, कैसे वर्किंग करती है ये आपको पढ़ना है, और डायग्राम आपको ध्यान रखना है। चलिए फिर पंप है स्टूडेंट, दो पंप हैं आपके, एक आपका सेंट्रीफ्यूगल पंप है और एक आपका कौन सा पंप है, रेसिप्रोकेटिंग पंप है। तो इन दोनों के बारे में भी स्टूडेंट मैंने आपको वीडियो बना रखी है, तो आप जाकर हाइड्रोलिक एंड हाइड्रोलिक मशीन के हमारी प्लेलिस्ट में जाकर आप वीडियोस को देख सकते हैं। उसमें देखिए स्टूडेंट हमने वीडियो बना रखी है, वो आप देखेंगे कि कैसे आपका जो वाटर देखिए कि लोअर लेवल से हायर लेवल तक आपका जाता है विद टू डिफरेंट पंप। एक आपका सेंट्रीफ्यूगल पंप होता है और एक आपका रेसिप्रोकेटिंग पंप होता है। देखिए वर्किंग तो यहाँ पर बहुत ईजी है कि आपका यहाँ पर वाटर देखिए नीचे यहाँ पर लेवल पर है, आपने जैसे ही यहाँ पर एनर्जी दी आपका जो रोटर है वो रिवॉल्व करने लगा, यहाँ पर सक्शन क्रिएट हो गया, सक्शन से क्या हो गया वाटर को लिफ्ट किया और सीधा डिलीवरी पाइप में आउट कर दिया। सिंपल है, सेम इसमें भी इतना ही है कि जैसे आपने यहाँ पर अपने क्रैंक यहाँ पर रिवॉल्व की तो यहाँ पर वाटर इनसाइड हो गया, यहाँ पर सक्शन क्रिएट हो गया, सक्शन क्रिएट होने से वाल्व ओपन हो गए, वाल्व ओपन होने से आपका डिलीवरी पाइप में आपका वाटर चला गया, हेड तक आपका वाटर पहुँच गया। तो पंप का कार्य क्या होता है कि एक लोअर लेवल से हाई लेवल तक आपको वाटर को पहुंचाना, उसका उसे आप पंप कहते हैं। तो दोनों पंप इंपॉर्टेंट है, दोनों आप पढ़िए। जितने क्वेश्चन स्टूडेंट मैंने आपको बताया, अगर आप इतने क्वेश्चन एग्जाम में करके जाते हैं फ्लूइड मैकेनिक्स के, हंड्रेड परसेंट आपके अच्छे मार्क्स आएंगे। और अगर आपको अभी भी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करें, आप हमें टेलीग्राम चैनल पर ज़रूर फॉलो कर लें, क्योंकि यहाँ पर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर डालेंगे हर सब्जेक्ट के जो आपके सेमेस्टर के होंगे। आप हमें कमेंट करके बता भी सकते हैं कि कौन कौन से सब्जेक्ट के और यहाँ पर वीडियोस बनानी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की एग्जाम से पहले, क्योंकि एग्जाम की भी अब देखिए बहुत जल्दी होने वाले हैं एक महीने के अंदर। तो कोई भी क्वेरी हो तो आप कमेंट करिए स्टूडेंट। और अगर आपने स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल की मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो नहीं देखी है तो वो भी आप जाकर चैनल पर देखिए, strength of material by TRISHAKTI ACADEMY आप सर्च कर लेंगे तो वहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियोस आपको मिल जाएंगी। टेलीग्राम चैनल पर हमने डाल रखी है, वहाँ पर आप देख सकते हैं। कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट करें। बहुत बहुत धन्यवाद स्टूडेंट।